है इंडिंगेमर्स मैं हूँ आईजी आप देखें इंडिंगेमर्स चनल जहां बात करतें गेम सो केंग पीसीजी तो गड़ाक पर इंटरस है गेम सो केंग पीसीज में तो जल्कुल स्प्राइब करें लेकिन आज मैं बात कर रहेंगे लेप्टॉप की जिसका नाम है एसुस की तरफ से आने वाला FX 505-DY इस लेप्टॉप का पूरा रिव्यू थोड़े दिन बाद आएगा लेकिन मैं इस पे अभी इसलिए बात कर रहा हूँ कि सेल चल लई हो सकता है सेल खतम हो जाए तो इसके बढ़ जाएंगे यह अच्छा लेप्टॉप है इसलिए मैं आपको अभी बताना चाहरा हूँ तो मुद्दे की बात यह के 50,000 की नीचे आने वाला यह मॉडल है 49,000 कुछ का है FX 505-DY इसमें आता क्या-क्या है इस पे आपको मिलता RX 560 ग्राफिक कार्ड जो की 4GB वाला वो पुराना है और कमजोर है उसका फॉल्ट यह है लेकिन Acer वालों ने भी बड़े मज़े लिए वो 53-56,000 का उन्होंने खूब बेचा है आज उन्होंने भी सेल में 47 का कर दिया है इससे भी कम प्राइस का बिकरा है लेकिन मैं आपको कहूंगा यह जाड़ा प्रिफर करें क्योंकि Tuff Series के laptop एक तो quality में तो अच्छे है ही है साथ में जो hardware भी आपको इसमें मिलना है वो उससे better है और एक बार पता हूँ आपको अगर इन दोनों laptop के बीच में choice चूज करना हो ना जैसे कि आपको Asus वाला लेना है या फिर Acer वाला लेना है वो थोड़ा भारी है I mean एक लाक के बिक रहें क्यों क्यों क्योंकि वो सिलिम है छोटे फूम फेक्टर में आते हैं बढ़िया एकदम चलते हैं सारा बाकी जो hardware उनके लगा हुआ है IPS screen के साथ आते हैं तो Acer के साथ आप मुकाबला करो तो Acer वाला भारी है यह हलका है इस बात के भी अगर extra पैसे दे पड़े तो दे देने चाहिए दिस वेरी गुड़ लैप्टॉप और गेमिंग की बात कर वहाँ मैं आपको इस लैप्टॉप के बारे में जैसे जिन जिन लैप्टॉप में 560 लगा हुआ रहा है उनके बारे में कुछ एक अभवा उड़ी हुई है कि गरम चलते हैं मैं तो आपने 580 लगे हुए RX 580 या RX 590 लगा हो लैप्टॉप में जातर NVIDIA वाला ही होते हैं लेकिन 50,000 के नीचे जैसे ही आते हो तो AMD का हलका सा राज शुरू हो जाता है जैसे कि आपको उनके APU मिलने लगते हैं और या फिर 560X जैसा वो ग्राफिक कार्ड बिलता है एक और बा करते हैं यह बहुत अच्छा है बहुत बड़ी गेमिंग कराईगी मैं आपको सच्छा ही बताता हूं कि इस लैट्टॉप की क्या है वैसे तो मैं आपको इसमें गेमिंग बेंचमार्क भी करके दिखाऊंगा सारे गेम चला के दिखाऊंगा एक्जेक्टली बताओंगा कि क अबना इसके लेकिन मैं इसे कह सकता हूं कि गेमिंग लपटॉप को कि एक gaming laptop है क्योंकि वो game चलाता है और सारे game चलाता है modern titles भी सारे चलाता है लेकिन ये जो graphic card s पे लगा हुआ 560 वो बना हुआ है low settings के लिए जार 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 medium settings के लिए वो बिल्कुल भी नहीं बना हुआ है 60 fps के लिए वो बना हुआ 30-45 fps के लिए आपको settings low रखनी पड़ेंगी 1080p के लिए भी नहीं बना हुआ है 560x ये basically बना हुआ 720p पे तो कि problem है 1080p पे जैसे games नहीं चल पा रहे हैं तो IG तो problem ही हो गई आप ऐसे समझो जैसे हम तो desktop वाले हैं वो 1080p की बात इसलिए करते हैं तो हमें कमसे कम इतनी बड़ी-बड़ी screen नहीं मिलती है तो इतने पे 1080p का resolution अच्छा है अगर आपका इस पे 720p का resolution होता है तो screen size भी तो छोटा हो गया तो इतना कोई problem नहीं है और दूसरी बात सीजी सी बात है आप जितने पैसे दे रहे हो आपको उसे भी साफ से मिल ला है कम से कम यह कहतो सकते हो के gaming laptop है अगर आपको और जादा चीजन चाहिए कि नहीं आजी मेरे को तो 1080p पे gaming करनी है नहीं आजी मेरे को तो caps पे gaming करनी है उन्होंने भी 560 लगाया अपना 4GV वाला वर्जन और उन्होंने 2500 यू लगा दिया सही लैपटॉप सब भी उन्होंने बेचा 3500-5000 के उन्होंने खुब बेचे लेकिन ये बिल्कुल नया है अब ये नया है तो उन्होंने जो है CPU जो है वो साथ ही नहीं दे पार अग्राफिक कार्ड का इसमें जो CPU लगा हुआ है वो है ताकतवर Acer वाले पे जो लगा हुआ है वो थोड़ा कमजोर है और यह जरूर ही है क्योंकि हम बात ही इतने चोटे लेवल पे कर रहे हैं कि gaming हो पाएगी या नहीं हो पाएगी मुद्दे की बात तो यह चल लएगी है बात यह ही नहीं कि कितना अच्छा चलेगा अगर आप कमजोर CPU लेती हो ना तो प्रॉब्लम्स हो जाएंगी तो आप जितनी भी ताकत बढ़ा सकते हो बढ़ानी चाहिए इसमें नयार CPU लगा हुआ है तो इसलिए बेनफीचल है अच्छा बाकी इस लेप्टॉप में क्या-क्या अच्छा ही है वो मैं आपको बहुत कुछ बता दूँग जैसे मैं आपको सब बता दिया गर्मी की कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको यह उम्मी दोनी चाहिए अगर AMD का लगा हुआ है तो बिल्कुल सही है और गर्मी की है तो क्या प्रॉब्लम हो रही है आपको क्या करना है इसको जहां भी चलाना है आप चलाओ इसके लिए क्या AC खरीद होगे आप नहीं बिल्कुल सही लेफटॉप है एकदम बढ़िया चलता कोई दिक्कत नहीं है गेमिंग करवाता है आप यह कह सकते हो कि गेमिंग लेफटॉप है यह नहीं से कह सकते हैं कि यह हाई सेटिंग पर 1080p 60fps चलाएगा वह तो मैं भी नहीं कह रहा लेकिन फिर भी गेमिंग करवाता है और मैंने एक और Asus का आपको रिव्यू बताया था एक लेफटॉप का उसमें आपको साथ दिखाया था APU की ताकत उसमें कुछ पुराने टाइडल चल जाएंगे जैसे GTA 5 आपको मैंने चला के दिखाया लेकिन जैसे ही में उसमें Shadow of the Tomblander चला है तो उसकी पॉर्टी निकल गी ती वो नहीं कर पाया था आप सीधे समल लो इस तरहा के जो लेपटॉप साते है dedicated graphic cards के साथ वो ही आपको जो है properly gaming करवा सकते हैं इतने low budget पे होते हुए भी और obviously बात अगर आपको एक्स्टा चीज़े चाहिए तो आप उपर जाओ ये वीडियो मैंने समय इसलिए बना दिया क्यों वो अभी sale में है laptop हो सकता है ASOS और ASOS दोनों के ही price बढ़ जाएं जैसे ही sale खतम हो तो इसलिए मैंने आपको बता दिया है इसका full review अगर आपको जानना हो laptop का तो वो मैं कर दूँगा पूरा full flash आपको ढंक से दिखाऊंगा कि क्या है और इसकी असलिए भी बताऊंगा और इसके अंदर और भी अच्छी चीज़े हैं वो भी बताऊंगा कि 5000 में आपको मिल क्या रहा है और 560 के भी बारे में हम और जादा बात करेंगे और मैं आपको actually मैं benchmark करके भी दिखाऊंगा कि इस पर गेंस कौन से चलते हैं यह बताऊंगा नहीं न ग्राफ दिखाऊंगा न गेम यह चला के छोड़ दूँगा मैं आपको actually benchmark दिखाऊंगा नंबर चलेंगे कि कितना CPU यूज हो रहा है कितनी RAM यूज हो रही है तो उसमें भी वो डिस्कस करेंगे कि इस laptop की असी ताकत क्या है इस laptop का link अगर आपको जाना हो कि प्राइस केती चल लिए मैंने link दे दिया आपको description में जरूर चेक करिए प्लीज एक बार चेक जरूर करिए का कि लोग क्या कह रहे है आप में से कई लोगों ने request की थी कल के वीडियो बे इसलिए मैंने फटा फट वीडियो बनाया देखो मैं सुनता हूँ मैं यह एक चाहा आदमी हूँ मेरे कहान है वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें चल मैं पहली बार आप तो सबस्क्राइब करें मैं हूँ आप देख देख देनी कमेर चल मैं में पहले वीडियो में तब तक लिए गुटबाय डाटा